गुद मॉर्निंग स्टुडेंट, इस मी स्वाती अक्रवाल, तोड़े आई विल टीच यू असेंडिंग ओर्डर एंड डिसेंडिंग ओर्डर, इन असेंडिंग ओर्डर हमें एक रम लगाना पड़ता है छोटे से बड़े, अतलब जैसे हम सीडियां उपर क्यों ओर जाते ह पहले 1, फिर 2, फिर 3, ऐसी असेंडिंग ओर्डर में होता है आपका छोटे से बड़े, जैसे हमने लास्ट क्लास में लार्जेस्ट और स्मॉलेस्ट डिजिट फाइंड करने के लिए मैथर्स पड़ेते, उसी प्रकार हमें असेंडिंग ओर्डर में सबसे पहले छोटा डि तो हम तीन डिजिट के नंबर ले लेंगे, ये है, ये है और ये है, इनमें हम पहला डिजिट चेक करेंगे, इसमें है 3, 4 and 3, अब 3 वाले डिजिट 2 है, तो हम देखेंगे इसमें सेकंड नंबर है 2 और इसमें सेकंड नंबर है 4, इसलिए आपका सबसे छोटा नंबर हो गय सेकेंड आपका हो गया 342 थर्ड आपका हो गया 432 और फिर आपके पास बचेंगे 4 डिजिट्स के नंबर अगर इनमें हम कंपैरिजन करके छोटा बड़ा नंबर देखें तो आपका हो जाएगा 3442 फिर आएगा 4032 और लास्ट आपका जो बचा है वो आजाएगा 4320 आप देखते हैं descending order descending order में आपका method सेम रहेगा बस क्या होगा आपका बड़े से छोटा नंबर आजाएगा जैसे हम सीड़िया उतरते हैं सबसे पहले ऊपर वाली सीड़ी फे नीचे वाली सीड़ी ऐसे descending order में हो जाता है बड़े से छोटा क्रम हम देखते हैं इस question में हम पहले digits चेक करेंगे जो सबसे बड़ा नंबर होगा वो हम सबसे पहले लिख देंगे according to digits ये नंबर आपका चार नंबर है सारे नंबर चार चार के हैं तो आपका पहला ये हो जाएगा दूसरा ये हो जाएगा तीसरा ये हो जाएगा चौथा और लास्ट आपका सबसे smallest नंबर 101 तो ये लास्ट पर पहुंच जाएगा इसी प्रकार आपको ये सारे करने हैं next question आपका कहता है write 43 digit number formed by using the digits 407 407 से बनने वाले तीन नंबर 407 से बनने वाले आपको चार नंबर लिखने हैं तो हम बनाते हैं लेकिन हाँ ध्यान रखने हैं इसमें आप 0 को पहला digit कभी भी नहीं लेंगे क्योंकि अगर 0 पहला digit हो गय तो वो number आपका 2 digits का कहलाएगा फिर आपका 3 digits का नहीं कहलाएगा तो हम इसके लिए बनाते हैं number पहले हो जाएगा आपका 740 704 हो जाएगा अब हम 4 को पहले लिख लेते हैं 470 और 407 ये आपके 4 digits बन गए इसी प्रकार आपको 7 वाला question करना है इसमें आपको 6 digits बनाने हैं ल तीसरा number भी 8 से ही होगा आपका इसी प्रकार आपको ऐसे करके 6 number बनाने हैं 4 मैंने आपको बना के दिखा दिये हैं दो आप खुछ से बनाना अब आपका next question है write the largest 4 digit number formed by using that digits बिलकुल same question आपका 6 की तरह है आपको largest 4 digit number बनाना है और largest digit बनाने के लिए आप largest number को पहले लिखेंगे फिर उससे छोटा फिर उससे छोटा और फिर उससे छोटा ये आपका largest number बन गया second or third आप खुछ से कर लेना ninth है smallest 4 digit number बनाना है smallest 4 digit भी ऐसी बन जाएगा आप सबसे पहले smallest number लिखेंगे फिर उससे greatest फिर उससे greatest फिर उससे greatest आपका ये smallest 4 digit number बन गया है smallest 4 digit number जो in digits से मिलकर बने है ये सबसे smallest नहीं है end digits से बनने वाली ये smallest number है I hope आपको आज की वीडियो पसंद आई हो Thank you